हलो आपने समय की बात है एक दिन राज्या अपने मंद्रे के साथ अपने राज्या का हलजाल देखने के लिए निकलते है वो देखते हैं कि एक किसान पत्रेली और उबर खावड़ वाली जमिन पर घरे निन से सो रहा था उस किसान को देखकर राजा अपने मंतरी से कहता है कि ज़रा इसे देखो ए बेचारा इस अस्विदा फुरुन दिती में भी कितनी शांती से सो रहा है और हम है जो कि इतनी अच्छी सुविदा है कि बावजुद भी अगर थोड़ी भी अड़चन आई तो ठीक से सो नहीं बाते है मंतरी ने कहा महराज एक किसान अब इस परिस्तितियों में ढल गया है इसलिए वो अच्छी से सो रहा है अब उसने अपने इसी जीवन को स्विकार कर लिया है मनुश्रिक का शर्र बहुती कटूर होता है उसे जैसी विवस्ता मिलती है वैसा ही वो अपने आपको उन परिस्तितियों में ढाल देता है राजा ने अपने मंतरे से कहा कि मुझे ये बात सचने लगते है राजा ने कहा कि हमें इसकी परिक्षा लेनी होगी उस किसान की परिक्षा लेने के लिए वो उसे अपने साथ राजमहल ले जाते है यहाँ पर राजमहल में उसके लिए हर तरह की सुख सुविदा की व्यवस्ता की जाती है उस किसान को बहुत और अच्छा नर्ण बिस्तर सुनी के लिए देते ही किसान भी बड़ी खुशी के साथ राज़शी ठाट बाट का आनग लेने लगा इस तरह किसान को राजमेल ने आये वे दो मेने हो गए अब किसान भी इस सब सुखसुदाओं का गुलाम बन गया था उससे बीच एक दिन मंत्री ने चुपके से किसान के बिस्तर में कुछ पत्ते और तिनके रख दिये किसान को अब इन सब सुखसुदाओं के आदत लग गए थी इसलिए वे वे बिस्तर में ऐसे पत्ते और तिनके रखने के वज़े से सारी रात करवटे बदलते रहा उसकी नीन भी ठीक से पूरी नहीं हो पाई अगली सुबर राजा और मंत्रे उसके पास उसे मिलने के लिए पहुची उसकी बिस्तर में कुछ खुचने वाली चीदे है और इस चीचों के वज़े से उसे पूरी राठीक सी नेन भी नहीं आई किसान के बाद सुनकर मंत्रे ने तुरन राजास से कहा कि देखा महारत ये वही किसान है जोकि पत्रली भूमिबर भी गहरी निन में आरम से सो रहा था किन्तु ये अब दो महिने में तो राजमहल के विलासिता पुर्णा जीवन का आदि हो गया है अब तो इसे पत्ते और दिनके भी चुपने लगे हैं देखा महारत मेरी कही हुई बात सच निकली ना कि मनुष्य पुरिस्तितियों के अनुसार डल जाता है और वो पुरिस्तितियों का गुलाब होन जाता है राजा ने अपने मंतर से कहा हा तुमने मुझे उस दिन सच बताया था इंसान वाकई पुरिस्तितियों का गुलाब होता है हमें अपने शरीर को जादा सुक सुधाओं का आदी नहीं बनना चाहिए क्योंकि हम वैसे ही बन जाते हैं जैसा हमने अपने आपको बनाया होता है अगर हमें जरूरियत से जादा सुख सुधाय मिल जाती है तो हम कभी भी उन सुख सुधावली परितितियों के बीना रही नहीं पाते हैं अगर आपको हमारी स्टोरी परिस्थितियों का गुलाम अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट में जरूर बताईए कि कैसी लगी हमारी ये कहानी और ऐसे ही अलग-अलग स्टोरी सुनने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा धन्यवाद, थैंक्स पो उचिंग